हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme devices के चार्जिंग प्रॉब्लम सॉल्यूशन के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो में मैं ज़्यादातर आप लोगों को ट्रिक्स बताने से बेटर मैं आप लोगों को ज़्यादातर टिप्स बताऊंगा, ठीक है ना, चार्जिंग की। सो, आप लोग को अगर इस टाइप की प्रॉब्लम, सबसे पहले हम प्रॉब्लम की बात करते हैं। ज़्यादातर केसेस में आप लोग क्या प्रॉब्लम आती होगी कि प्लग लगा रहे होगे, आप लोग का फ़ोन चार्ज एकदम फास्ट चार्जर भी होगा तो स्लो चार्ज हो रहा होगा, हो सकता है इस टाइप की प्रॉब्लम आप लोग को फेस करना पड़ रहा होगा, या फिर आप लोग का चार्जर ही काम नहीं कर रहा होगा, या फिर चार्ज नहीं हो रहा होगा, ठीक है ना, किसी टाइप की भी प्रॉब्लम आ रही होगी। तो सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन का चार्जर चेक कर लेना है, ठीक है ना, चार्जर वगैरह चेक कर लेना है कि भाई सही में प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है या फिर नहीं। हो सकता है कि भाई चार्जर आप लोग का ख़राब हो गया होगा, कुछ कुछ केसेस में ऐसे भी होता है। आ, और दूसरी बात, आप लोगों को केबल वगैरह चेक कर लेना है, जो भी आप लोग का यूएसबी टाइप सी केबल रहता है उसको भी चेक कर लेना है कि प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है कि नहीं हो, दूसरे फ़ोन में लगा के देख लेना है आप लोग को। ये सब चीज़ें आप लोग को चेक कर लेना है। उसके बाद फ़ोन का भी कनेक्टर चेक कर लेना है कि सही में कनेक्टर काम कर रहा है या फिर नहीं। अगर ये सब चीज़ें बेटर है, जो कि हार्डवेयर की जो सब सेटअप है ना, चार्जर होगा, केबल हो गया, कनेक्टर हो गया, ये सब चीज़ें बेटर है। फिर भी अगर आप लोगों को चार्जिंग की प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है तो ये क्या करना है आप लोग को, मैं आप लोग को बताता हूँ। सबसे पहले सेटिंग ओपन करेंगे आप लोग, ठीक है ना, और यहाँ पे आप लोग को एडिशनल सेटिंग में क्लिक करना है। उसके बाद बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करें, इरेजर डाटा पे क्लिक करके आप लोग को जो सेकंड ऑप्शन रहता है रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली का, इस पर क्लिक करके जो है आप लोग अपने फ़ोन की ओनली सेटिंग रीसेट करना है। आ, इसमें आप लोगों का पर्सनल डाटा कुछ भी डिलीट नहीं होता, निश्चिंत रहना है आप लोग को, ठीक है ना। तो आप लोग को रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली पे क्लिक करके अपने फ़ोन को एक बार रीसेट कर लेना है, ओके, या फिर एक बार रिस्टार्ट भी कर सकते हैं। हो सकता है आप लोग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, बट अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो हो सकता है ये प्रॉब्लम हार्डवेयर की प्रॉब्लम हो, या फिर आप लोग को चार्जर चेंज करना पड़ेगा अपने फ़ोन को, या फिर सर्विस सेंटर अपने फ़ोन को भेजना पड़ेगा, ठीक है ना। तो जो भी मैंने आप लोगों को सॉल्यूशन बताया हूँ, सॉफ्टवेयर के भी सॉल्यूशन बता दिया हूँ, हार्डवेयर के भी सॉल्यूशन मैंने बता दिया हूँ। सो ये सब चीज़ें आप लोग फॉलो करें, अच्छा खासा रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। और अगर आप लोग की प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है या फिर सॉल्व हो जाती है तो आप लोग मुझे ज़रूर से कमेंट्स करके बताइएगा। उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.